एक पशुपती बृत होता है और वो बृत ऐसा है कि उस बृत को पाँच सुंबार करना चाहीए कोई से भी पाँच सुंबार जिसमें तुम्हारी मरजी पड़े ऐसा कौन सा काम है जो पशुपती बृत से नहीं हो सकता जब पशूपती अस्त्र मात्र भगवान राम के तरकश में रखे होने पर लंकादीपती रामन के प्राण निकल सकते हैं तो जीवन का वो कौन सा सुख है जो पशूपती ब्रत से प्रापता नहीं हो सकता बस उसका नियम है पांच सुंबार करो पहले सुंबार को करो चाहिए दूसरे सुंबार को करो जिस सुंबार को पशूपती ब्रत करो सुबहा शंकर जी के मंदिर में जाकर पूजन करो अर्चना करो अविशेक करो वो थाली को लेकर बापिस घर में रखे हो सुबा फलार करो शाम को बापिस उसी थाली को लेकर जाओ उसमें छे दिये लगा कर लेकर जाओ दिये को जलाना नहीं है केवल घी के दिये लेकर जाना है थोड़ा सा मीठा शिव महा पुराण में इसकंद पुराण में जो पशुपती व्रत बताया है उसका विधान, थोड़ा सा मीठा लेकर जाओ, शिव जी की फिर पूजन करो, पूजन करने के बाद में, शाम के समय परदोशकाल में, पूजन करो, पूजन करने के बाद, बाबा भोले नात के अराधना करकर, पांच दिये, शंकर जी के सम्मुक में लगा दो, जो मीठा लेक कर गए हो उसके तीन हिस्से कर दो हिस्से मंदिर में चड़ा दो एक हिस्सा और एक दिया ठाली में रखकर पूजन करने के बाद वापिस लेकर आजा है घर के दर्वाजे की देहली पर राइट हैंड में सीधे हाथ पर जो दिया लेकर आये हो उस दिये को जला दो और अंदर जाकर जो प्रशाद लेकर आयो एक हिस्सा उसको पाकर फिर भोजन प्रशाद ग्रण करने एसे पशुपती नात के पांच ग्रत रहते हैं इसा कौन सा कार है जो बोलेना पूरा ना करता है कौन सा कार है शिरी राम जी महराज अगर सेतु पर चड़ाई करने जा रहे हैं लंका पर तो भगवान शिव की अराधना करकर जा रहे हैं भगवान कृष्ण ने भी भगवान शंकर की अराधना करी भगवान शिव की अराधना शिवर्च मेरा विंकटिश भगवान तिरुमाला के शिखर पर अगर तिरुपती बाला जी विराजमान है तो पेले उन्हें भगवान शिवजी से पूछा कि हम यहां बेट कर तप करना चाते हैं आ जाएं भगवान शंकरने का आओ और तिरुमाला के शिखर पर बेट कर तप करो, साधना करो, आपकी मर्जी पड़े, वैसे निवास करो, मेरे हरी, तिरुपती नाथ, मेरे बाला जी, मेरे वेंकटेश भगवान कहते हैं, मेरे नरैन कहते हैं, भोले नाथ, हम यहां तप करेंगे, और दुन्या के लोग तुमारी रक्षा करूंगा अगर आप तिरुपती गए होगे तो आपको मालूम होगा उपर तिरुमाला में मेरे नरेन हैं तो नीचे का पिलेश्वर महादेव में मेरे संकर बेटकर रक्षा कर रहा हुआ कि नाद द्वारा चले जाओ जब शिरीजी बाबा के ऊपर आक्रमन किया गया भोले नाद जी के ऊपर जब आक्रमन किया गया गोवरदन नाद जी की मूर्दी को खंडित करने का जब भावाया तब ब्रजवासियों ने शंकर भगवान को घास के पूले में दवाकर बेल गाड़ी में लेकर रात की रात भाग गए और शिनाच जी को लेकर जब भागे सब दूर घूम लिये श्री जी बाबा को कहां रखें शिनाच जी को कहां रखें तब सब दूर घूमने के बाद मेवाड की भूमी मर जब पहुचे तो शंकर भगवान से श्री जी बाबा ने कब भोले ना तब आप बता दो हम कहा रहें बार बार घूम रहें कहा जाएं किस जगा हम कहा जाएं हम किस जगा पर जाएं आप बता भगवान शिव कहते हैं ठाकुर हे श्री जी बाबा आप एक काम करों आप मेवाड की इसी भूमी पर रही है कि आप यहां रहोगे और हम एक लिंगा दोल कि रूप में आपकी रख्षा करेंगे कभी आप नाद दोरा जाकर देखना शिनात्जी में श्री जी बाबा विराजमान हैं और उनके पास में एक लिंग जी के रूप में भगवान शंकर विराजमानी कोई ऐसी धरा, कोई ऐसी भूमी, कोई ऐसी जगा, जहां शिव ना हो हर जगा सरवस्त विराजमा, भोले, सरवस